सर छोटू राम ने एक ही चीज बोली थी कि बोलना सीख लो दुसमन करो पैचानना सीख लो सर छोटू राम के भी खिलाप में एक तो साव कारवरग था एक हिंदू संगठन थी और आज बवीता फोगाट के पीछे एक तो हिंदू संगठन है एक राजनितिक पार्टिया आज जब एक आदमी ने एक आदमी ने जब पूरे हरियाना को जनवाने का काम किया गया उसको वो था कोण सिरफ सैनी आज इसी कास्ट में और उसी कास्ट के अंदर एक डिम्मक लगा दी गई किसके लिए बवीता फोगाट के जमाग में जैर फैला के बई मैं हरियाना वाशियों से पील करता हूँ जिस तरह का जैर फैलाया जा रहा है उस जैर के बैकाव में तुम भी ना दो और पूरे अपने समाज को अपने हरियाना को और पूरे भारत की एकता को बिलकुल भी जैर गोडने का काम मत परो भाई मैं भी पूरो शैनिक हूँ मैं पूरो शैनिक कपील जजर्शे हूँ और आज हमारे साथ में एक 80 साल के बुजरग है हम सरफ यह आए हैं कि जिस तरह का हमने जैर देख्या ही पूरे हरियाना में पूरे इंडिया में कि कोई भी राजनेतिक पार्टी उसकी अवेलना करेगी मैं कर रहा हूं बवीता फोगाट के उन सब्दों की बात कि वो एक कोम को एक पंत को एक दर्म को निसाना बना रही है और वो निसाना बना रही है राजनेतिक पार्टियां कुछ हिंदू संगठन भाई मैं उन सारे पूरे हरियाना देशवासियों यह कहना चालता कि इस बहन के पीछे चल के पूरे समाज में आग लगाने का काम मत करो दूसरी बात मा आज बवीता फोगाट से पूछना चाता हूं आप जिस दर्म के खलाप में चल रही हो एक जमात को लेके आदमी अगर खराब है तो उस आदमी को लेओ आपने पूरी कौम को सूर बता हम फोजी आदमी हैं आपको ये मालूम है कि अगर फोजी बोटर पैना खड़या होता तो आप जैसे खलाडी नहीं बनते आप ये बोलते हैं कि मैं खलाडी हूं हमने गरो है कि आप रियाना की सयान हो पर आप से भी अच्छे खलाडी थे जिनका घर का व्योत नहीं था वो आज पाने के पता से बेच रहें ये तो हुड़ा की ऐसी तैसी थी जो जवान सईदों का पैसा जिनको मिलना था उनको 20 लाक और तुमारे को 5 करोड आज तुम ओड़ी गाड़ी में घूम रहे हो बैठके ये पैसा हमारा सईदों का था और आज सईदों के बच्चे बुख शया लगा लो है किसी भी जज्जर लगा लो सिरफ मु strict मुसलमान आए थे समर्थन में और आज हम जैर गोल्ड-णे का काम कर रहे हैं आज तक का इतियास है हरियाना में कभी भी किसि भी कोव के साथ में मुसलमान की तू और मैं नहीं हुई वही मुसलमान जो म्यवात में है या मारे कहीं भी है वो अपने आपको दो प्रिवारों के मानते हैं एक राम का प्रिवार एक कर्शन का प्रिवार वही मेवने छाती ठोके जो जब राजा था दिल्ली सल्तन पे मुसल्मान था उसके खलाप में लड़े आज हर्याना के अंदर इस तरह की बैदवाओ अगर आपको उनके विचारों पे मानते हो तो सर छोटू राम बड़े पंजाब जो आज एकती आई भाग पाकिस्तान में है वो छोटू राम मुसल्मानों में सब शेव बड़ा एक देवता की तरह पुज्या गया है उनको खिताब मिला रैवरे कौन सा तहू रैवरे आजम मतरी बनाई उनके खुद बनने के उन्होंने खुद इसको आई सविकार किया क्योंकि 62% बड़े पंजाब में जो जन संक्या थी वो मुसल्मानों की थी उससे भी वड़ी बात जिन्ना उस समय पे सबसे हिंदूस्तान में सबसे बड़ा नेता था जिन्ना को कान पकड़ के पंजाब से भार फैकने वाला सर्चोटू राम था वो उनकी खासियत थी समाज के अंदर देशवक्ती के अंदर आज हम जब मुसल्मानों के ऊपर ये जैर फैलाने का या मारी बान है इसको इसके दिमाग को हाईजैक करेके इससे नफरत फलवाने का काम कर रहे हैं सर्चोटू राम ने एक ही चीज बोली थी कि बोलना सीख लो दुसमन करो पैचानना सीख लो सर्चोटू राम के भी खिलाप में एक तो साव कारवरग था एक हिंदू संगठन थी और आज बवीता फोगाट के पीछे एक तो हिंदू संगठन है एक राजनितिक पार्टिया आज जब एक आदमी ने एक आदमी ने जब पूरे हियाना को जनवाने का काम किया गया उसको वो था कोण सिरफ सेनी आज इसी कास्ट में और उसी कास्ट के अंदर एक डिम्मक लगा दी गई किसके लिए बवीता फोगाट के जमाग में जहर फैला के भाई अगर बवीता फ परियाना का है वो बड़े ही एकता है ताओ तरी पुड़े ताओ तुम्धु शरीवात हमने शेवा करी है मुसल्मानों के साथ में और ताओ गनेडियर गुरूप से हैं उसके अंदर सबसे ज़्यादा मुसल्मान है परंबीर चकर पहला वो भी मुसल्मान ने मिल लिया वि में बड़ी पादूर है ताओ एक में तू बता देए सी सालका है बविता फोगात ने बेटा के गए यह लड़ा होने का जामत करें देखो बेटी बविता मा जोड़कर कहता हूं यह जैर मत खला हम आपका समान करते हैं तुम आप मेरी बेटी हो फोती हो लेकर आप यह तो पार्टी के मोई तब आओ माघरी यह प्यांदेर यह आपके लिए गल्टा आपको से बहनी रिती मत यह कह सकता हूं वाग को बच्छा बच्छा की बिलकुल क्योंकि जो पैसा तुमारे को मिले वो मारा पैसा था मारे बाईयों का पैसा था मारे गर्टे आद मी गए हैं सई बुखे मन लागे ना शिक्षा के लिए ना कुछ और के लिए बाई एक बविता पोगाट ने ये बता दे कि समाज को क्यों परे खोची है भी बाई बाई साब पहले सभी को मेरा आजोड के नमस्कार बविता पोगाट ने इंदू मुसलिम मजयर फलाने का काम किया है जिब कि ये हमारे साथ कंदे से कंदा मिला के चलते हैं हमारे साथ लड़ाई लड़ते हैं सबसे ज़्यादा कुर्बानीन की पक्के देश भगत है और चंदे काजमियों की वज़े से कुरी कों को बदनामने किया जए जिसने गल्ती के उसको सजा दो और हमारे अर्याण में ऐसा काम कभी नहीं हुआ था सबी एक साथ मिल जुल गरेते हैं और ये बविता पोगाट ये जो पैसा है ये पूरे देश का पैसा इन खिलाडियों के दिया जा रहा है जो अमारे टेक फेर का पैसा है जबकि ये सहीद परिवारों को मिलना था ये अमारे पैसे के बलपे जातपात का जैर गोल रहे कुछ हिंदू संगठनों के दबाव में और कुछ राज नहीं दिख दबाव में तो ये देश को बेगाटने का काम के रहे है आपना नाम हो पता है और फोजी हूँ मैं फोजी हूँ इस वरसे के लावत मेरा नाम है गाउँ मेरा गोची है जदेश्टी गर सब आसनरस्क में टीगा में मिम्बर हूँ है बावी मारा देख मारा दरम है हम फोजी आदमी है क्योंकि मारपा उंगली उठाने के लिए उस आदमी को खुद के अंदर सोगुन चाहिए इसलिए मारपा उंगली ने उठा सकता इसलिए हमने बीच में आना पड़ा क्योंकि एक बर हम इस हरियाना को देख चुके है बावी चारा जो मारा गया है जो आग लगती देखी है क्योंकि हरियाना एक कोम कानी हरियाना है इसका धर्म हरियाना है इसकी जत्ती हरियाना है अरे हरियाना तो पूरे वल्ड में हे जहाँ हरियाना आगया हरी की बूम्मी आगी अरियाली हागी और उसमें इस तरह की नफरत थला रहे हैं मबभीत्ता फोगाट बेहन को बेवयों को बोलना चाहता हूं जो पैसा तेरे पास में है वो मारा पैसा है फिर बोलना चाहता हूं कि हुड़ा की शितिशी होई जो मारे पैसे से तेरा घर बर्या गया तु वो डिगड़ी में बठाईगी तोने कितने एक सहीत परिवारों के पास में जा के तोने उन सेनिक वी द्वावीर नारियों के पास में उनकी पूछीै जा पूछी तेरे रक्षख्यामंत्री ने तेरी रेल्ली करी दाधरीं में हमने वैं इसकार कर तेरे पास में पे बी और कुरान पे भी कि इस देश की रख्षया हम बगेर जाप्ति के बगेर धर्म के बगेर पंत के करेंगे बगेर पुछे वे करेंगे तो मैं दादरी के पूरों शैनिकों से अपील करता हूं कि ऐसे जहरिलों को अगर आप राजनेती कुर्शियों बेठाओंगे तो आ उतनी बढ़ी है तो आजे फैर पार्टी है या एसी है जो कि जिसको मोरा बनाते हैं पहले है उसी की इस दिशी करते जिस तरह राजकुमार शैनिगी करी अर बेटी बिटा ये तरह को वादे के साहता हूं आपको साल या दो साल के अंदर आपको ऐसे कर देंगे दोद मेंसे मक्षी को निकाल कर फैंकते हैं यह बगा देंगे बार लिए आप इसाब लगा दी ना बेटी बश बिलकुल बिलकुल भीता बेबे जो तू कर रही है बहुत ही जहरील कर रही है तू बोल रही कि मैं डृती नहीं वो नहीं करती मत डृत किसने वो लैडर निमत समाज के लिए अच्छा काम कर क्यों डृणा इसका मतलब तू कुछ ना कुछ गल्थ कर रही है जो तू डृर रही है हम तेरे साथ में समाज के लिए लड़ समाज का बलाकर जो समाज में बहुत चीज़े हैं सुदार के लिए एक बर सर्चोटूरामने पड़ ले सर्चोटूरामने जान अपनी बात खतम करता हूं अगर सर्चोटूरामने तू जानगी तो सब कुछ है अगर आपको ये खबर अच्छी लगी तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद